हेलो एवरीवन, रायते तो आप सभी ने अलग अलग तरह के खाए होंगे। आज मैं आपको एक राजस्थानी रायते की रेसिपी बताती हूँ जिसका नाम है Pitod Ka Raita. ये रायता बहुत ही टेस्टी लगता है, लेकिन इस रायते को बनाने से पहले हमें बनाने पड़ेंगे बेसन के Pitod. तो ये सॉफ्ट सॉफ्ट बेसन के Pitod बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप बेसन। उसमें हम डालेंगे एक चम्मच जीरा, एक चम्मच नमक और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इनको एक बार अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक कप पानी। थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे ताकि इसमें लम्स ना बने। पहले एक थिक बैटर हमें बना लेना है जिसमें कोई भी लम्स नहीं होंगे। ये देखिए, एक थिक बैटर बन गया है जिसमें किसी भी तरह का लम्स नहीं है। और अब हम इसमें डालेंगे दो कप और पानी, जिससे ये फ्लोई कंसिस्टेंसी का बैटर बन जाएगा। तो इस पूरे प्रोसेस में हमने लिया है एक कप बेसन और तीन कप पानी। ये बिल्कुल परफेक्ट रेशियो है। जब भी आप Pitod बनाएं तो इस रेशियो से बनाइए, आपके Pitod बहुत अच्छे बनेंगे। अब इस बैटर को हम एक पैन में डालेंगे और अपनी गैस ऑन कर लेंगे। अब इस घोल को हमें लगातार चलाते हुए पकाना है। पाँच मिनट पकने के बाद ये धीरे धीरे गाढ़ा होने लगेगा। इसे 10 से 12 मिनट तक हमें इसी तरह से लगातार चलाते हुए पकाना है। ये देखिए, पकने के बाद इसमें थोड़ी सी शाइनिंग आ गई है। अब ये देखिए, मेरा बैटर बिल्कुल पक चुका है, ये बेसन का घोल। अब हम एक प्लेट या थाली जो भी आपके पास है उसको ऑयल से ग्रीस कर लीजिए। और अब इसमें हमारा ये पका हुआ बैटर हम इसमें स्प्रेड कर देंगे। इस तरह से आप पूरी थाली में ये बैटर फैला दीजिए। इसकी परत थोड़ी मोटी ही रखेंगे। देखिए, इस तरह से स्पैचुला से मैंने पूरे बैटर को स्प्रेड कर दिया है।
अब इसे सेट होने के लिए पाँच से सात मिनट तक रख देंगे। ये देखिए अच्छी तरह से ठंडा हो गया और सेट भी हो चुका है। अब नाइफ़ की हेल्प से इसे स्क्वायर शेप में छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। ये बहुत ही इजी प्रोसेस है और लीजिए इस तरह से हमारे Pitod बिल्कुल तैयार हो गए हैं। ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। अब रायता बनाने के लिए हम लेंगे एक कप फेंटा हुआ दही। आप चाहे तो छाछ भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें हमने जो Pitod डाले थे उसके आठ से दस पीसेस आप इस रायते में ऐड कर लीजिए। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा सा काला नमक और थोड़ा सा सादा नमक। अब इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। और अगर आपके पास थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया है तो आप उसे गार्निश कर लीजिए। तो लीजिए हो गया हमारा डिलीशियस Pitod Ka Raita तैयार। गाइस, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ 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 लाइक ज़रूर करें और अगर आपने SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ SUBSCRIBE करें। Thanks for watching.